अब ही हमने कुछ ताइम पहले जो वे की इंडिया की सबसे एक्सेंसिफ सीरीज थी वो पूरी डिसकस करी अब हम डिसकस करेंगे वे का सेकेंड पार्ट वो है केसीन प्रोटीन इस नोट असेकेंड पार्ट बेसिकली मैं डेरिवेशन की बात कर रहा हूँ अब केसीन प्रोटीन को लेकर लोगों के मन में बहुत सारे डाउट्स है specifically यो डाउट्स आते हैं वो यह आते हैं कि क्या केसीन वे में क्या डिफरेंस है रात को केसीन लेना चाहिए कि नहीं जैसे लोग काफी लोग रिकमेंड करता है इस पर्टिकुलर वीडियो में या वीडियो सीरीज में हम डिसकस करेंगे। इसे कि हम देखा था कि जो मिल्क होता है उसमें 20% होता है वे और 80% होता है कसी इसका मतलब है कि जब भे लिक्विड निकल जाता है तो जो जीर बच पनीर बचता हैया कौटनीज बचती है टाइस या कसी प्रोटीन एक चीज आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि जब हम वे से केसीन को compare करते हैं तो वे थोड़ा सा superior इसलिए माना जाता है क्योंकि जो उसके अंदर essential amino acids content है वो थोड़ा सा जादा होता है, especially leucine content जो है वो वे में जादा होता है, however, please understand कि difference बहुत ही minimal होता है, यह आप essential amino acids, leucine की बात करते हैं तो थोड़ा बहुत difference है आपकी body को फरक नहीं पड़ेगा, और casein भी जो है, उसकी भी जो PDCAS value है या biological value है, वो almost वे की equivalent ही होती है, क्योंकि उसमें भी सारे के सारे essential amino acids मिलते हैं, amount में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे difference आता है, और हम देखेंगे आग या fiber, इनकी production में काम आता है, जो अपने नाम सुनों का micellar casein, तो basically missiles क्या होते हैं, कि जो casein होता है, जो milk के अंदर मिलता है, वो complex group of molecules में मिलता है, इन molecules के जो groups होते हैं, इनको हम missiles कहते हैं, इसलिए आप उसे micellar casein भी कहते हैं, ये चीज़ बिलकुल सच है और proven है, कि जो case protein isolate, milk protein concentrate और casein protein वगारा की digestion process है, उसको compare किया, उन्हेंने देखा कि जब casein को उन्हें intake करा, humans ने intake करा, तो वो आपके जो stomach है, उसमें जाके एक ball जैसा structure form कर देते हैं, 10 minute के digestion के अंदर ही ये process start हो जाता है, या बॉल formation type structure start हो जाता है बनना, और उनने देखा कि इन balls को properly dissolve होने म almost 3-4 घंटे का time लगता है, examine.com की research में बताया गया कि अगर आफ 40 grams of casein protein consume कर रहे हैं, तो आपका जो essential amino acid level है आपके blood में, वो almost 6 घंटे तक elevated रहेगा as compared to way, जिसमें essential amino acid level है, वो 3-4 घंटे तक elevated रहता है, इससे वहले कि हम casein की studies में आगे बढ़े, हम आपको बताना इसके ओपर भी मैंने एक e-book लेखी है, जिसमें casein के बारे में जो maximum studies available है, जिसमें इसको way बगारा से compare किया गया और इसकी performance enhancement activities है या जो इसकी properties है, उसको test करा गया है, वो सारी studies और बाकी information मैंने उस e-book में दी हुई है, अब हम उन सारी studies को detail में discuss नहीं करेंगे, लेकिन हम as a conclusion देखेंगे, for example, कुछ study में दिखाया गया है कि जब आप way और casein को compare करते हैं, तो थोड़ा बहुत muscle protein synthesis में difference आता है उपर नीचे, लेकिन maximum studies में दिखाया गया है कि actually में दोनों में कोई difference नहीं होता, तो अधर चार में एक journal, Medicine and Science and Sports and Exercise में एक US Research Team ने study करी, उन्होंने जब exercise के बाद दो groups को way और casein दिया, तो उन्होंने चेक करा, तो उन्होंने बताया कि जो muscle protein synthesis है, चाहे वो short term में थोड़ा बहुत amino acid difference आपको साय का, because जो way है वो fast acting होता है, casein slow acting है, लेकिन long run में muscle protein synthesis में कोई difference देखने को नहीं मिला, दोनों में essential amino acids बगरा और उसके total benefits almost similar थे, so basically studies में यही चीज़ देखी गई है, कि जब आप way protein लेते हैं, तो short term में muscle protein synthesis है, वो जल्दी अकर होता है, लेकिन अगर आप casein ले रहे हैं, तो वही muscle protein synthesis जो है, वो long run में भी continue रहता है, तो long run में अगर आप वो चीज़ चाते हैं, तो casein is better, short term it is way, लेकिन amount of muscle protein synthesis, अगर हम same amount of द 26 gram casein, workout से पहले और immediately बाद में दिया, और उनने देखा कि 8 हफते के बाद, जब वो चार दिन हफते में proper training कर रहे थे, तो उनको कोई भी special benefit नहीं हुआ, किसी different type के protein से, तो way और casein, जाहे उनकी body composition हो, strength enhancement हो, इन बाकी चीज़ों में almost similar effect आया, दोनों protein से, तो अगर आप muscle protein synthesis की बात कर रहे हैं, तो जो बहुत सारे confusions दिमाग में लोगों के create करे गए है, companies वारा वो गलत है, studies में बहुत clearly बताया गया है, कि चाहे आप way protein consume करें, चाहे आप casein protein consume करें, muscle protein synthesis में, यानि overall जो आपको muscle anabolism है, जो muscle building है, उसके उपर इन दोनों का similar effect आता है, सरफ speed में difference आता है इसके एक और example में आपको देता हूँ, for example, जो anabolic steroids होते हैं, जो testosterone derivatives होते हैं, अब मैंसे काफी लोग पूछते हैं का सरी testosterone propionate में, enanthate में, siponate, deconate में फरक क्या है, इन में कोई फरक नहीं है, फरक आता है सिरफ speed में, तो for example, अगर कोई doctor आपको 500 mg testosterone enanthate दे रहा है, जो एक medium acting testosterone drug है, या वो आपको propionate दे रहा है, जो एक fast acting है, या वो आपको undeconate दे रहा है, जो बहुत slow acting है, तो दोनों के case में जो undeconate या enanthate या propionate है, यह जो esters हैं, सिरफ यहीं हैं, जो speed में difference लाएंगे, जो testosterone है, वो same act करेगा, बिल्कुल same effects होंगे, और difference सिरफ speed में आएग अगर आप same amount of testosterone, different derivatives ले रहे हैं, तो same आता है casein और whey के case में, सिरफ speed में difference आता है, overall muscle protein synthesis में और muscle building में, आपको कोई भी special benefit दोनों में नहीं देखा गया है, कि whey better है, या casein better है, ऐसा नहीं है, दोनों बिल्कुल similar है, अब एक question आता है, काफी, जो famous question है, in fact, यह बहुत ही deceptive marketing concept है, कि रात को casein लेना चाहिए, you know, sleep से पहले, so basically, of course, ही बात है, देखिए, अब एक company ने क्या कर रहा है, उसनों बड़ा beneficial है, जैसे मैंने बताया था, कि पहले whey protein as a waste product use होता था, लेकिन अब whey protein की जब उनको importance पता लगी, उनकी economic benefits पता लगे, और वो बहुत demand में आया, especially sports वगरा में, तो उन्होंने whey protein को specifically derive करना शुरू किया, instead of a waste product, उसको specifically enhance करना शुरू किया, उसे properly derive करना शुरू किया, अब उन्होंने देखा कि जो cheese बच रहा है, या curd बच रहा है, ये casein के form में, इसकी properties इस तरह होती कि slow digesting होता है, और अपने benefits है, तो उन्होंने देखा क क्योंकि ये slow digesting होता है, 6-8 गंटे लेता है, digest होने में, on the other hand, काफी सारी जो studies है, वो ये भी कहती है, studies नहीं बोलूँगा, in fact, काफी सारी जो statements है, वो आपको सुनने को मिलेंगी, कि रात को आपको खाली पेच सुनना चाहिए, जादा नहीं खाना चाहिए, specifically, जो मैंने भी एक myth clear करी थी का रात को carbs नहीं लेने चाहिए, which was a myth, तो ये सारी की सारी statements सुनने को मिलती है, एक तरफ कह रहे हैं कि केसीन लेके सुनना चाहिए, या केसीन रात को लेना चाहिए, एक कहता है, नहीं लेना चाहिए, रात को गुजभी है भी, तो research में देखा गया है, कि ये जो concept है, जो pre-sleep protein intake का concept है, ये basically उनके लिए introduce किया गया था, जो रात को late work out कर रहे हैं, जिनकी recovery time शुरू हो रहे हैं, उसके बाद प्रॉपर meal नहीं ले रहे हैं, however studies में, रात को केसीन प्रोटीन अलग से लेने का कोई भी benefit नहीं देखा गया है, बहुत clearly approved हुआ है, for example, 2017 में International Journal of Exercise Science में एक study में बताया गया, कि आप केसीन प्रोटीन को रात को consume कर रहे हैं, सुबह consume कर रहे हैं, इस ही आपकी sports performance पर या body composition पर कोई भी difference नहीं आता, however studies में ये भी देखा गया है, कि अगर आप रात को, and you've not eaten anything much, और आप faster state में हैं, उसमें अगर आपने whey protein या केसीन प् पर ये सोच रहे हैं, कि रात को लेने से को special benefit हो रहा है, तो वो भी नहीं है, अब इन सारी studies का जो एक conclusion निकलता है, वो ये निकलता है, कि अगर आपने पूरे दिन में adequate protein consume करा हुआ है, चाहे वो whey protein के form में हो, चाहे वो casein के form में हो, चाहे वो overall dietary protein जो है आपका whole food से ले रह रहे हैं और आपको for some reason आप चाहते हैं कि मुझे protein intake proper मिले, तो आप रात को casein या वे कोई भी आप जो लेना चाहे है, वो ले सकते हैं, speed में भी कोई ज़्यादा difference नहीं आता है, जैसे मैंने बता था कि वे का digestion जो EAs, almost 4 गंटे तक को EAs मिलते रहेंगे, उसमें आपको 6-7 ग protein है, उसको before bed लेने का कोई भी special benefit नहीं है, अब आता है एक और question, marketing के चक्कर में, companies ने और amazing supplements निकाल दिये, for example, पहले से रवे protein था, उसके बाद अब वे और casein blend आने लगे हैं, और वो कहते हैं, अच्छा ये वाला better है, so studies में, multiple studies में, जो मैंने इस e-book में भी लिखा है, उस पे casein का percentage जादा है, या आप casein अलग से ले रहे हैं और वे अलग से ले रहे हैं, या दोनों में से एक ले रहे हैं, उससे कोई फरक नहीं पड़ता, आपकी body को ये दोनों sources से adequate essential amino acids और overall amino acids मिलेंगे, और muscle protein synthesis बिलकुल सेम होता है, तो इसका मतलब क्या है, कि अगर आप आप आपने एक supplement market में देखा, जो है whey and casein blend, अब एक normal whey protein से, वो whey और casein जो blend है, वो 2000 रुपे महंगा है, तो you are just wasting money, वो कोई special benefit नहीं देगा, अगर एक casein protein, whey protein से बहुत ज़ादा महंगा है, कोई special benefit नहीं होगा, अगर whey protein, casein से बहुत ज़ादा महंगा है, कोई special benefit नहीं muscle protein synthesis पे कोई difference नहीं आता, as long as आपकी body में adequate protein source आ रहा है, इन सारे different type of milk proteins जो आपको मिल रहे हैं, supplement के form में, इन में कोई भी फरक नहीं आता, so I hope जो casein को लेकर हमारे मन में सारे doubts थे इस वीडियो में वो हमने clear कर ली है, so यह जो आपका सबसे पहला doubt था कि क्या वो slow digesting protein है, हा लेकिन इससे muscle protein synthesis पे और body composition पे कोई फरक नहीं आता, आपको रात को casein लेने की कोई जरूत नहीं है, अगर कोई आपको बोल रहा है special benefit मिलेगा, वो जूट बोल रहा है, गलत बोल रहा है, यह तब ही उसका use तब है, जब आपका पूरे दिन में जो आपका protein content है, वो को adequate नही मिला है, और जो इनसान normal dietary protein intake कर रहा है, साथ में way protein मगरे ले रहा है, उसको रात को casein लेने की अलग से कोई जरूत नहीं है, do not waste your money on a separate supplement, जो third मित आती है casein को लेकर वो यह है क्या casein और way का blend है वो बेटर होता है, answer is no, आप चाहे casein और way का blend लें, चाहे casein लें, चाहे way लें उसमें कोई भी difference आपके muscle protein synthesis या body composition में लेकने को नहीं मिलता है, आपको इस टेम ध्यान देना है अपने जो आप खर्चा कर रहे हैं, जो आप पैसे खर्च कर रहे हैं, आपको कोई भी जबरदस्ती का costly fancy supplement लेने से कोई benefit नहीं मिलेगा, यह marketing techniques होती है, so I hope आपकी casein को लेकर स सारे के सारे doubts clear हो गए हों और ऐसी बहुत सारे amazing videos के लिए, देखते रहे हैं, be a stupid